मत्रों की दुनिया से जुड़े रहने के लिए अभी सब्सक्राइब करें हमारा चैनल अगर आप भी देना चाहते हैं कोई खाबर या जानकारी तो इन नंबरों पर करें संपर्ख उत्तर प्रदेस में डेंगू और बुखार का कहर थम नहीं रहा है फिरोजाबाद में अब तक कई बच्चों समेथ 62 से अधिक लोगों की मौत हो चुकी है मत्रों और मेरट में भी डेंगू के मरीज हैं पूरे यूपी में अब तक 100 से ज़्यादा मौत हो चुकी हैं मत्रों म लाकों में भी बुखार के मरीज लगातार सामने आ रहे हैं मेरट में भी डेंगू के नए मरीज मिलने से स्वास्त विभाग की चिंता बढ़ा रहे हैं से निवार को 17 मरीज मिलने से जिले में डेंगू के मरीजों की संख्या 150 के पार पहुँच गई मेरट के मुखे चिकच स्वास्त विवार की टीम घर में डेंगु निकलता है तो उनके आसपास 50 घरों का निरिक्छन करती है। वहीं डेंगु के मरीज में घर के आसपास फॉगिंग और इस तरह का कार किया जा रहा है। टीम फॉगिंग और एंटी लारवा इस्प्रे लगातार कर रही है जिसके अच्छे परनाम हमें मिले हैं वही डोर टू डोर सरवे में भी बात करें तो बुखार के रोगी अधिक मिले हैं जिसमें लगबाग 328 हमें बुखार के मिले वही अगर बात करें तो जुखाम मरीजों की संख्या 1200 थी जिसमें दो सक्ता से दिक खासी वाले रोगियों की संख्या 222 है जिसके बल गम की जाच कराई गई यहां जिलास प्रसाशन डेंगू की रोगथाम के लिए लोगों को जागरुक करने में जुटा है इसके अलावा वारानसी में भी डेंगू के मामले क कम हैं लेकिन यहां वारुल ब्खार के मरीजों की संख्या अधिक है वारानसी में डेंगू के प्रकौद में समय और साथी कमी आई Cordini के साथी कमी हुए लेकिन वार के मरीज अभी भी बढ़ रहे हैं योरो रिपोर्ट एबी न्यूज